सोजत में हुई कार लूट की वारदात का पुलिस ने महज 24 घंटों में राजफाश कर दिया है। राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ बासठ पर सोजत के रेन्दड़ी पुलिया पर हुई इस वारदात में गुजरात के युवकों से मारपीट कर बंदूक की नोक पर कार लूटी गई थी। घटना की जानकारी पुलिस ने खुलासा किया है कि पाली के हिस्ट्रीशिटर धोला के साथ हरियाणा की एक गेंग ने इस वारदात को अंजाम दिया था। घटना के तुरंत बाद पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए तेजी से जांच शुरू की और महज 24 घंटों के भीतर सात आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की कार्यवाही। डीआईजी ओमप्रकाश और एसपी चुनाराम जाट ने इस मामले का खुलासा करते हुए बताया कि आरोपी पहले से ही कई अपराधों में शामिल थे। पुलिस की इस तेजी से कार्रवाई और अपराधियों की गिरफ्तारी से जनता में सुरक्षा की भावना मजबूत हुई है। गिरफ्तार आरोपी। गिरफ्तार किए गए सात आरोपियों में से अधिकांश हरियाणा के रहने वाले हैं और उनका पहले से ही आपराधिक रिकॉर्ड है। पुलिस ने आरोपियों से पूछताछ के बाद घटना की पूरी साजिश का पर्दाफाश किया है और अब आरोपियों को अदालत में पेश कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। इस त्वरित और सफल पुलिस कार्यवाही से स्थानीय लोगों में पुलिस के प्रति विश्वास और भी मजबूत हुआ है। पुलिस की तत्परता और सक्रियता से अपराधियों को जल्द ही कानून के शिकंजे में लाया गया है, जिससे ये स्पष्ट होता है कि अपराध और अपराधियों के खिलाफ पुलिस का रुख सख्त है।